Hello and welcome to the YouTube channel of Competition Community. मैं हूं निखत परवीन खान और पॉलिटी के current affairs के आज के सेशन में हम एक से पंद्रह अगस्त के बीच की जो करंट की घटनाएँ हैं उनको डील करने वाले हैं। ठीक, so first of all belated happy seventy fifth Independence Day to you all. I hope आप सब ने इसे बहुत ही अच्छे से मनाया होगा। हर घर तिरंगा अभियान के तहत आपने देखा कि पूरे देश में तिरंगा हर घर में लहराया गया और फ्लैग कोड के इस संशोधन के बाद से चाहे दिन हो चाहे रात, देश भर में पूरे दो से तीन दिन तक के कई घरों में ये फ्लैग लहराया गया। फाइन, सो एक से पंद्रह अगस्त के बीच में आपके लिए जो इम्पोर्टेंट कुछ खबरें रहीं, देखो जब कोई एक पर्टिकुलर टाइम स्पेन में दो चार इंपॉर्टेंट खबरें हो जाती हैं तो ज़्यादातर प्रोबेबिलिटी रहती है कि वहीं से क्वेश्चंस आएँ। कुछ मिसलिनियस खबरों को फिर आप स्किप कर दें, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट खबर नहीं होती तो आपको सारी मिसलिनियस खबरें कवर करनी रहती कि भाई कहीं यहाँ से तो ना पूछ दे। लेकिन अगर एक टाइम स्पेन में कुछ इंपॉर्टेंट खबरें हुई हैं, कुछ इंपॉर्टेंट घटनाएँ हुई हैं, इंसिडेंट्स हुए हैं, तो फिर अगर वो बहुत इंपॉर्टेंट हो फिर दूसरे मिसलिनियस को आप स्किप कर सकते हैं। ठीक है, मतलब अगर कोई मैगजीन से current affairs उठाया जाता है और मान के चलिए उसमें कोई इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुई, कोई सबमिट हुई, तो फिर बाकी को इग्नोर किया जाता है। पर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो फिर बाकी जो Miscellaneous Current Affairs को उसको डील किया जाता है। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि एक से पंद्रह अगस्त के बीच में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स इंडिया में हुई हैं, इसलिए जो Miscellaneous Current Affairs है उसे छोड़ कर के पॉलिटी के सेक्शन में हम इन्हीं अपॉइंटमेंट्स को मेनली देखेंगे। ठीक, तो इन पंद्रह दिनों के अंदर पॉलिटी के सेक्शन की सबसे पहले तो देख लेते हैं न्यूज़ फ्लैश, कौन-कौन सी प्रमुख खबरें रहीं। Fine, so first news is भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के डिज़ाइनर पिंगली वेंकैया की जयंती दो अगस्त को मनाई गई। तो जो आप ट्राई कलर की बात करते हैं, आप जानते हैं वो कई बार चेंज हुआ इंडिया में। तो हमारे ट्राई कलर की जो मेन डिज़ाइनर हैं पिंगली वेंकैया, दो अगस्त को उनकी जयंती मनाई गई, तो उनके बारे में कुछ देखेंगे हम। उसके अलावा सेकंड खबर है, सुरेश एन पटेल ने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली। तो इंडिया को उनका नया सीवीसी मिला है, यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, जिनका नाम है सुरेश एन पटेल। ठीक, सीवीसी क्या होता है, इनका कार्य क्या होता है और कुछ दिगर स्टैटिक डायनेमिक पार्ट को हम डील करने वाले हैं। अगली खबर है, राष्ट्रपति के बाद अब भारत को नए उपराष्ट्रपति भी मिल चुके हैं जिनका नाम है जगदीप धनखड़। ठीक, अगली खबर है, अगेन एक नए इंपॉर्टेंट पद का नियुक्ति हुई है और वो है इंडिया के नए chief justice of supreme court और उनका नाम है जस्टिस उदय उमेश ललित या U U Lalit. Fine, and last is Bharat में चौदह अगस्त को मनाया गया विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस, यानी इंग्लिश में हम कहते हैं पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे। तो ये चार पांच बहुत इंपॉर्टेंट खबरें थी, इसलिए कुछ Miscellaneous Current Affairs को मैंने नहीं लिया है क्योंकि ज़्यादातर अब इनमें से ही चीज़ें आने के चांसेस हैं। फाइन, तो चलिए मूव ऑन करते हैं हम सबसे पहली खबर पे।
तो मैंने जैसे अभी कहा आपको कि 2 अगस्त को हमारे ट्राई कलर के जो डिज़ाइनर हैं, तिरंगे के जो डिज़ाइनर हैं पिंगली वेंकैया, उनकी जयंती मनाई गई। पिंगली वेंकैया वही हैं जिन्होंने सबसे पहली बार लाल रंग हिंदुओं को रिप्रेजेंट करते हुए और हरा रंग मुसलमानों को रिप्रेजेंट करते हुए सन 1921 में तिरंगे का सृजन किया था। इस तिरंगे में उन्हें सफ़ेद पट्टी डालने का जो सुझाव दिया था वो महात्मा गांधी जी ने दिया था और उसमें एक चरखा रखने का जो सुझाव दिया था वो जालंधर के लाला हंसराज ने दिया था। तो जो आप देख पा रहे हैं ये है पिंगली वेंकैया जी, जिनके पीछे जो आप फ्लैग देख पा रहे हैं वो ओरिजिनल हमारा ट्राई कलर है जो बनाया गया था। बाद में इस चरखे की जगह पे चक्र को बस बदल दिया गया, बाकी ओरिजिनल ये जो ट्राई कलर है जिसमें आपका ये केसरी रंग जो है ये हिंदुओं को रिप्रेजेंट करता है और ये हरा रंग जो है वो मुसलमानों को रिप्रेजेंट करता है, ये इन्होंने ही बनाया था, एज अ स्टूडेंट बनाया था। ठीक है, ये चरखे को इसमें डालने का जो सजेशन दिया था वो जालंधर के लाला हंसराज ने दिया था और ये जो सफ़ेद पट्टी को डालने का सजेशन दिया था वो महात्मा गांधी जी ने दिया था। तो पिंगली वेंकैया जी जिन्होंने हमारे तिरंगे को डिज़ाइन बनाया है, वर्तमान का हमारा तिरंगा जिनके डिज़ाइन पर आधारित है, उनकी जयंती 2 अगस्त को मनाई गई क्योंकि उनका जन्म जो हुआ था वो 2 अगस्त 1876 में हुआ था। 2 अगस्त 1876। ठीक, इन्हें पट्टी वेंकैया या डायमंड वेंकैया भी कहा जाता है। पट्टी वेंकैया नाम इसलिए पड़ा क्योंकि he gave a research on the staple varieties of cotton. इनकी एक रिसर्च थी अलग अलग वैरायटी ऑफ कॉटन में, जिसकी वजह से इनको पट्टी वेंकैया कहा जाता है। साथ ही साथ he was a doctorate in geology and an expert in diamond mining. ठीक है, डायमंड का जो उत्खनन होता है उसमें एक्सपर्ट थे, इनको डॉक्टरेट की डिग्री इन्होंने हासिल की थी जियोलॉजी में और इसलिए इनको डायमंड वेंकैया भी कहा जाता है। So these are the two other names given to Shri Pingali Venkayya. 19 वर्ष की उम्र में ब्रिटिश सेना में ये शामिल हुए तथा अफ्रीका की जो एंग्लो बोर वॉर था उसमें उन्होंने हिस्सा भी लिया था। तो पहले एक सोल्जर के तौर पर ब्रिटिश सेना में 19 वर्ष की उम्र में शामिल हुए थे और एक इम्पॉर्टेंट वॉर में भी उन्होंने हिस्सा लिया था। सन 1921 में इन्होंने एक ध्वज बनाया जिस पर भारतीय राष्ट्रीय ध्वज आधारित है, जैसे कि हमने डिस्कस किया, बस उसी को मैंने यहाँ पे कोट में लिखा है। ध्वज में लाल रंग से हिंदू तथा हरे रंग से मुसलमानों को दर्शाया गया। जालंधर के लाला हंसराज ने चरखा डालने तथा गांधी जी ने सफ़ेद पट्टी का सुझाव दिया था और बिल्कुल उसी तरह से हमारा तिरंगा जो है वो बन करके तैयार हुआ। Fine with that. तो इतनी जानकारी हमारे तिरंगे के डिज़ाइनर पिंगली वेंकैया के बारे में आपको याद रखनी है क्योंकि जयंती भी मनाई गई तो उनसे जुड़ी कुछ बातें, ठीक, उनका कुछ बैकग्राउंड आपको ध्यान में रखना है। स्टैटिक और डायनेमिक दोनों ही पार्ट, डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे, ठीक, ऑब्जेक्टिव ही ज़्यादातर आने के चांसेस हैं। फाइन, चलिए बढ़ते हैं आगे हम दूसरे न्यूज़ पर। तो भाई इंडिया को मिले हैं इंडिया के नए chief vigilance commissioner. Chief vigilance commissioner शॉर्ट में हम कहते हैं सीवीसी। तो भारत में नए vigilance commissioner, chief vigilance commissioner की नियुक्ति हुई, जिनका नाम है सुरेश एन पटेल। डायरेक्ट जो अपॉइंटमेंट के क्वेश्चन आते हैं व्यापम में या अपॉइंटमेंट के क्वेश्चन आते हैं ऑब्जेक्टिव प्रॉब्लम्स में, वहाँ पे ये क्वेश्चन पूछ सकता है। इंपॉर्टेंट पदों को जो आप पढ़ते हैं उसमें ये क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक, तो सीवीसी के तौर पर इन्हें द्रौपदी मुर्मू ने केंद्रीय सतर्कता आयोग के प्रमुख पद की शपथ दिलाई। इससे पहले वो, यानी इस पद में आने से पहले, इस पद की शपथ लेने से पहले वो कार्यवाहक सीवीसी थे, यानी कि एक्टिंग चीफ विजिलेंस कमिश्नर थे, क्योंकि 24 जून 2021 को इनसे पहले के जो सीवीसी थे संजय कोठारी, उनका कार्यकाल समाप्त हो गया था। क्या कहा मैंने कि पिछले साल 24 जून को संजय कोठारी का कार्यकाल समाप्त हो गया था, उसी के बाद से ये कार्यवाहक सीवीसी के तौर पर कार्य कर रहे थे और अब ये फुल टर्म सीवीसी के तौर पर अपॉइंट कर दिए गए। ठीक है, तो आपको क्या ध्यान में रखना है, पहली बात इनका नाम, इनके प्रेडिसेसर संजय कोठारी का नाम याद रखना है। इस पद पर आने से पहले ये स्वयं कार्यवाहक सीवीसी थे, ये याद रखना है। ये बात आपको याद रखनी है डायनेमिक में। ठीक, इनको शपथ दिलाई या इनको अपॉइंट किया, शपथ नहीं सॉरी, इनको अपॉइंट किया राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने, क्योंकि सीवीसी की नियुक्ति जो है वो भारत के राष्ट्रपति करते हैं। ये तो हो गई डायनेमिक पार्ट। अब हम इसके स्टैटिक पार्ट में आते हैं कि भाई सीवीसी है क्या। यूजुअली हम प्रीलिम्स के, अगर आपने लेक्चर्स देखे होंगे मेरे, या आप में से जो लोग हमसे जुड़े हैं और प्रीलिम्स के लेक्चर्स उससे पढ़ते हैं, उसमें मैं एक चैप्टर पढ़ाती हूँ नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, मतलब कि गैर संवैधानिक निकाय। उनमें हम सीवीसी को पढ़ते हैं कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की संरचना क्या है, कब बना था, इसका कार्य क्या है, इधर बाकी की बातें। ठीक है, तो उन्हीं में से कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पर बता देती हूँ। सीवीसी सबसे पहली बात तो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, गैर संवैधानिक निकाय है, इसका जिक्र संविधान में कहीं पर भी नहीं है। ये सरकार द्वारा सन 1964 में के संथनम कमेटी की सिफारिश पर बनाई गई थी। क्या कहा मैंने? एक गवर्नमेंटल बॉडी है, एक सरकारी बॉडी है जो बनाई गई थी, संवैधानिक निकाय नहीं है। सन 1964 में एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से, कार्यकारी निर्देशों से के संथनम नाम की एक समिति की सिफारिश पर सीवीसी का गठन हुआ था, इस कमेटी का गठन हुआ था। ठीक, और बाद में सन 2003 में, 2003, सॉरी 2003 में इसको स्टेच्यूटरी स्टेटस दे दिया गया। स्टेच्यूटरी स्टेटस का मतलब है वैधानिक दर्जा। वैधानिक दर्जे का मतलब है कि बाकायदा एक बिल आया संसद में जो पास हुआ और इस तरह से ये एक वैधानिक प्रक्रिया से पास होकर के बनाई गई एक बॉडी बन गई। 1964 में जब बनी थी तो सरकार ने बनाई थी और दो हज़ार में संसद ने इस पर अपनी मर्जी स्थापित कर दी। तो पहले ये सिर्फ एक सरकारी निकाय था, अब ये एक वैधानिक निकाय है, पर यह संवैधानिक निकाय नहीं। संवैधानिक निकाय बस वही होंगे जिनका उल्लेख संविधान के किसी अनुच्छेद में होगा। वैधानिक निकाय वो जो संसद की किसी विधायी प्रक्रिया से बने, लीगल बॉडीज। तो ये अब लीगल बॉडीज है, बॉडी है। स्टार्टिंग में ये सिर्फ एक गवर्नमेंटल बॉडी थी। समझ में आ रही बात? भाई सरकार ने अगर एक बॉडी बना दी संसद की मंजूरी के बिना, एक अपने गवर्नमेंटल ऑर्डर से, तो वो हो गई सिर्फ एक गवर्नमेंटल बॉडी। बाद में अगर उस बॉडी को संसद में रखा जाता है, उसके ऊपर पूरा बहस होती है, प्रक्रिया होती है और उसके बाद उसको वैधानिक दर्जा दिया जाता है, यानी लोकसभा राज्यसभा में बिल पास होकर राष्ट्रपति साइन करता है, तो फिर वो बाय लॉ एक लीगल बॉडी बन गई। तो ऐसा 1964 में जब स्थापित हुई थी तो ये सरकारी निकाय था। 2003 में एक स्टैट्यूटरी बॉडी बन गई, यानी कि लीगल बॉडी बन गई, वैधानिक निकाय बन गया। ठीक, इसका जो मेन काम है, जैसे कि आप नाम से समझ में आ रहा है, विजिलेंस, सुपरविजन, सतर्कता बरतना, और it is a chief anti corruption supervision body in India. Central level पर सरकारी महकमों में भ्रष्टाचार या करप्शन के जो मामले होते हैं उन पर निगरानी रखना इसका मुख्य कार्य है। मैं रिपीट करती हूँ, केंद्रीय स्तर पर सरकारी महकमों में जो भी भ्रष्टाचार के मामले होते हैं, करप्शन के मामले होते हैं, उन पर निगरानी रखना। अब इसकी जो डिटेलिंग है कि निगरानी रखने का क्या मतलब होता है, क्या कुछ उसके पावर्स है, उसमें अभी हम नहीं जाएंगे। बहरहाल ये एक चीफ एंटी करप्शन एजेंसी है जो कि एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ये आपको ध्यान में रखनी। ठीक, फाइन। तो उद्देश्य जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, सभी सतर्कता गतिविधियों की निगरानी करना। इसका जो मुख्यालय है वो न्यू दिल्ली है और इसके फर्स्ट एग्जीक्यूटिव जो थे उनका नाम था नित्तूर श्रीनिवास राव। पहले कार्यकारी फर्स्ट एग्जीक्यूटिव नित्तूर श्रीनिवास राव। इसमें जो संरचना है सीवीसी में, उसमें एक सीवीसी होते हैं ना, चीफ विजिलेंस कमिश्नर, बिल्कुल इलेक्शन कमीशन का याद करो कैसा होता है, उसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर, बाकी दो इलेक्शन कमिश्नर, तीन लोग होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही इसमें भी एक सीवीसी होता है प्लस दो वीसीज होते हैं। मतलब एक चीफ विजिलेंस कमिश्नर होता है, दो विजिलेंस कमिश्नर्स होते हैं, कुल मिलाकर के थ्री मेंबर्ड बॉडी है। चीफ विजिलेंस कमीशन एक तीन सदस्यीय इकाई है जिसमें दो सतर्कता आयुक्त और एक मुख्य सतर्कता आयुक्त यानी चीफ विजिलेंस कमिश्नर एक और दो आपके सतर्कता आयुक्त यानी विजिलेंस कमिश्नर्स होते हैं। ठीक है, बिल्कुल जैसे इलेक्शन कमीशन में होता है वैसे इन सभी को भारत के राष्ट्रपति जो हैं वो नियुक्त करते हैं, all are appointed by the president of India. और इनका जो टर्म ऑफ ऑफिस होता है, ध्यान दें, इनका जो कार्यकाल होता है वो होता है फोर इयर्स और सिक्सटी फाइव इयर्स ऑफ एज।
यूजुअली आप जितने भी संवैधानिक पद पढ़ते हैं आप जानते हैं कि उनका जो कार्यकाल होता है वो छः साल का होता है, चाहे कैग का हो चाहे कोई और। आपने देखा होगा कि छः साल का कार्यकाल होता है या पैंसठ वर्ष की आयु के रिटायरमेंट एज होती है। पर ये नॉन नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो याद रखना इनमें जो विजिलेंस कमिश्नर्स होते हैं उनका कार्यकाल कितना होता है, फोर इयर्स। तो या तो चार साल के लिए या वो पैंसठ वर्ष की आयु जो कि रिटायरमेंट एज रखी गई है वो पूरी कर लेते हैं। इनमें से जो भी पहले आए तब तक इनका कार्यकाल होता है। तो चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु appointed by the president of India. ठीक है, तो ये है something static and very important for your prelims and also for your Vyapam exams कि क्या होता है सीवीसी, गठन कब हुआ, किस तरह की इकाई है, संवैधानिक है, वैधानिक है, सरकारी है, कैसी इकाई है, कार्यकारी इकाई है, ये आपको जानना है। ठीक है, उसके अलावा इसका मुख्यालय, इसके फर्स्ट एग्जीक्यूटिव का नाम क्या है, इसकी संरचना क्या है, इसमें अपॉइंटमेंट कैसे होते हैं और इसका टर्म ऑफ ऑफिस क्या होता है। ठीक, ये तो हो गया स्टैटिक पार्ट और डायनेमिक पार्ट में आपको सिर्फ नाम याद रखने हैं। ठीक, तो that is it with this news. Let's move on to the next very important news. India has got his new vice president after the president and his name is Jagdeep Dhankhar. ठीक, सात अगस्त दो हज़ार बाईस को जगदीप धनखड़ को भारत के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित किया गया। ग्यारह अगस्त को नए उपराष्ट्रपति की इन्होंने शपथ ली, क्योंकि इससे पहले के जो उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, उनका जो कार्यकाल है वो दस अगस्त को समाप्त हो गया। तो इनका निर्वाचन हुआ सात अगस्त को, शपथ इन्होंने ली ग्यारह अगस्त। वजह क्या कि दस अगस्त को जो इनसे पहले के पूर्व उपराष्ट्रपति थे श्री वेंकैया नायडू, उनका कार्यकाल दस अगस्त को समाप्त हो रहा है, तो उसके जस्ट दूसरे दिन इन्होंने इन्होंने शपथ ले ली। तो यूजुअली प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के लिए ऐसा होता है ना कि वर्तमान का जो पदाध्यक्ष है या पदाधिकारी है उसके कार्यकाल समाप्त होने से पहले पहले जो है वो नया पद चुन लेना चाहिए, है ना। तो प्रेसिडेंट की इलेक्शन, प्रेसिडेंट जो वर्तमान प्रेसिडेंट है जैसे रामनाथ कोविंद, उनका टर्म समाप्त होने से पहले द्रौपदी मुर्मू चुन ली गई। बिल्कुल ऐसे ही एम वेंकैया नायडू के कार्यकाल समाप्त होने से पहले इनको चुन लिया गया, लेकिन ये लोग शपथ उनका कार्यकाल समाप्त होने के बाद लेते हैं। ठीक है, तो श्री जगदीप धनखड़ जो हैं पूर्व में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल रहे। दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बाईस आप देखेंगे, he had served as a governor of the West Bengal और ये एनडीए के उम्मीदवार थे। एनडीए ने मार्गरेट अल्वा के ख़िलाफ़ इन्हें मैदान जंग में उतारा था। ठीक है, मैदान जंग ऑफ उपराष्ट्रपति, फाइन। तो देखिए एनडीए के उम्मीदवार थे और ये बीजेपी के एक आप कह सकते हैं कि एक बहुत ही पुराने मेंबर हैं जो राज्यपाल के रूप में पहले सर्व कर चुके हैं वेस्ट बंगाल में। इन्होंने विपक्ष के साझा उम्मीदवार यानी ऑन एंड ऑल सारे अपोजिशन ने मिलकर के अपने उम्मीदवार के तौर पर मार्गरेट अल्वा को उतारा था, इनको हराया।
सो इन्होंने मार्गरेट अल्वा को हरा करके उपराष्ट्रपति का पद हासिल किया। इस मुकाबले में धनखड़ को कुल 528 वोट मिले, जबकि मार्गरेट अल्वा को सिर्फ 182 वोट मिले। तो जिस तरह से राष्ट्रपति के समय भी कहीं ना कहीं नतीजा तय था, वैसे यहाँ पर भी तय था, क्योंकि से-, चाहे सेंटर हो चाहे स्टेट हो, ज़्यादातर जो सपोर्ट था वो बीजेपी और अलायंस को था। इस वजह से जाहिर सी बात है कि एनडीए जिन भी कैंडिडेट्स को उतारेगी, चाहे वो प्रेसिडेंट हो चाहे नॉन, चाहे वाइस प्रेसिडेंट, उनका जीतना करीब करीब तय माना जा रहा था। राष्ट्रपति में भी वही हुआ और उपराष्ट्रपति में भी वही हुआ। ठीक, तो इस तरह से मार्गरेट हलवा अल्वा को हरा करके 528 वोट्स हासिल करके इन्होंने उपराष्ट्रपति का पद संभाला और वो चौदहवें राष्ट्रपति, सॉरी, चौदहवें उपराष्ट्रपति बन गए। इस चुनाव में कुल मिलाकर के 725 सांसदों ने हिस्सा लिया था, 725 एमपीज टुक पार्ट, जिसमें से 710 लीगल वोट्स थे, 5 जो थे वो मतपत्रों को अवैध कर दिया गया था। तो इस तरह से जो काउंटिंग हुई थी वो 710 वोट में हुई थी, जिसमें 528 इनको मिले और 182 जो है वो मार्गरेट अल्वा को मिले। ठीक है, ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट डायनेमिक पार्ट है जो आपको याद रखना है। अब आते हैं हम थोड़े से संवैधानिक बातों पे। उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है, हालांकि याद रखिए कि जब उपराष्ट्रपति का चुनाव अनाउंस हो रहा था तब भी मैंने उस current affairs के सेशन में इसे बताया था, आप कोशिश करें वहां पे जाके डिटेल देख ले, लेकिन मैं यहाँ पे हल्का सा फिर से रिपीट करती हूँ। संवैधानिक प्रावधानों के हिसाब से आर्टिकल 66 में वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन का पूरा प्रोसीजर दिया गया है कि ये कैसे इलेक्ट होते हैं। उपराष्ट्रपति के चुनाव में केवल और केवल लोकसभा और राज्यसभा के सभी मा-, सांसद यानी एमपीज पार्टिसिपेट करते हैं। सभी सांसद का मतलब होता है elected as well as nominated. ध्यान रहे इस चीज़ का मैं क्या कह रही हूँ कि उपराष्ट्रपति भी बिल्कुल राष्ट्रपति के जैसे ही अप्रत्यक्ष रूप से और एकल संक्रमणीय विधि, मतलब इनडायरेक्टली सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के जरिए सीक्रेट बैलेट सिस्टम के जरिए चुना जाता है। ये आपको आर्टिकल 66 में मिल जाएगा। क्या कहा मैंने? बिल्कुल जैसे आप राष्ट्रपति का चुनाव पढ़ते हैं ना, single transferable vote, indirect election, बिल्कुल ऐसे ये भी चुना जाता है। सीक्रेट बैलेट सिस्टम से इनको चुनाव होता है, पर इनको चुनने वाले जो लोग होते हैं, अब इनडायरेक्ट इलेक्शन इन्हें आम जनता चुनेगी नहीं, तो कौन चुनेगा? इन्हें लोकसभा और राज्यसभा के सांसद चुनते हैं। राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा राज्यसभा के सांसदों के अलावा राज्य के विधायक भी होते हैं, और उपराष्ट्रपति के चुनाव में राज्य के विधायक हिस्सा नहीं लेते। फाइन, तो पूरी तरह से एक केंद्रीकृत प्रक्रिया है ये उपराष्ट्रपति का चुनाव। ठीक है, पूरी तरह से एक सेंट्रलाइज प्रोसेस है ये वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन, जिसमें सिर्फ केंद्र की संसद हिस्सा लेती है और वो भी सभी तरह के मेंबर्स। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति के चुनाव में नॉमिनेटेड मेंबर्स हिस्सा नहीं लेते, पर वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव में नॉमिनेटेड मेंबर्स भी हिस्सा लेते हैं। तो elected as well as nominated members of Lok Sabha and Rajya Sabha participate in the election of president, vice president under the process given in article 66।
ठीक, तो वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट दोनों का इलेक्शन हुआ था भाई। ये जो टॉपिक है वैसे ही हमेशा से कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। पिछले बार जब राष्ट्रपति का चुनाव मैंने आपके साथ डील किया था उस दौरान भी बताया था कि ये फिर से हाईलाइट होने की वजह से इनके संवैधानिक प्रावधान फिर से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो राष्ट्रपति से संबंधित जितने अनुच्छेद हैं और उपराष्ट्रपति से संबंधित जितने अनु-, अनुच्छेद हैं, यानी इनका काम क्या होता है, इनकी क्वालिफिकेशन क्या होती है, इनकी कंडीशन ऑफ ऑफिस क्या होती है, ये सारी चीज़ों को आपको दोबारा रिवाइज करना है। फिलहाल इस न्यूज़ से संबंधित इतने स्टैटिक टॉपिक काफ़ी हैं आज। ठीक है, I hope आपको समझ में आया हो। हर तरह से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये ज़्यादातर मैं ऑब्जेक्टिव में ही एक्सपेक्ट करती हूँ। फाइन, चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे हम। अगेन एक और इम्पॉर्टेंट नियुक्ति हुई और वो है इंडिया के नए chief justice. He is the 49 chief justice of our Supreme Court and his name is Justice Uday Umesh Lalit या यू यू ललित। तो U U Lalit 49 chief justice के रूप में नियुक्त किए गए हैं। इनके पहले भारत के चीफ जस्टिस थे एन वी रमना। इन्होंने ही सिफारिश की थी इनके नाम की कि इन्हें नियुक्त करना चाहिए और उस सिफारिश पर भी गौर करके राष्ट्रपति ने अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके इन्हें चीफ जस्टिस, जस्टिस के रूप में नियुक्त किया। ठीक, इनका कार्यकाल 3 महीने से कम का होगा। वे 8 नवंबर को 65 वर्ष के हो जाएंगे। तो ध्यान में रखिएगा, आप जानते ही होंगे कि जो भी जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट होते हैं उनकी रिटायरमेंट एज होती है 65 इयर्स। आप चीफ जस्टिस की बात करें, कोई भी जज की बात करें, उनकी रिटायरमेंट एज होती है 65 वर्ष। 65 वर्ष से ऊपर वो सर्व नहीं कर सकते। तो ये 8 नवंबर को 65 वर्ष के हो जाएंगे, 8 नवंबर 2022 को 65 वर्ष के हो जाएंगे। तो इस तरह से इनका कार्यकाल जो है वो तीन का, तीन महीने से भी कम का होगा। यूजुअली क्या होता है ना कि जितने आपका जजेस का पैनल सुप्रीम कोर्ट का, उसमें से जो सीनियर मोस्ट होते हैं वो जो है वो चीफ जस्टिस नियुक्त हो जाते हैं। तो या-, जाहिर सी बात है जो सीनियर मोस्ट होंगे उनका कार्यकाल ही कम बचा होगा, रिटायरमेंट एज के बहुत करीब करीब पहुंचे होंगे। इसलिए आपने देखा होगा चीफ जस्टिस अक्सर जल्दी जल्दी बदलते हैं, क्योंकि इनका कोई टर्म ऑफ ऑफिस नहीं होगा कि ये 2 साल, 3 साल, 5 साल, 4 साल, 6 साल रहते हैं, नहीं, इनकी रिटायरमेंट एज होती है। तो ये लोग एक जज के रूप में इलेक्ट होकर आते हैं। जैसे कि अगर हम इनकी बात करें यू यू ललित, तो सन 2014 में ये सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर चुने गए थे। मतलब he has been serving as a जज of the Supreme Court since 2014। क्या कहा मैंने, 2014 में एज अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट ये सर्व कर रहे थे। जो भी जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के क्राइटेरिया वो पूरा करे इन्होंने, तो फिर कॉलेजियम सिस्टम के तहत इनको चुना गया। 2014 में सुप्रीम कोर्ट के जज अपॉइंट हुए, प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किया। अब ये तब से सर्व कर रहे थे। अब ये जितने भी जजेस पैनल हैं उनमें इनके नाम की सिफारिश हुई, तो अब जाके ये चीफ जस्टिस बने।
ठीक है, पहले सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे, अब वो चीफ जस्टिस बने। ठीक ठीक, तो इस तरह से जैसे कि आपने देखा कि तीन महीने से कम इनका कार्यकाल बचा हुआ है, क्योंकि 8 नवंबर 2022 को इनका जो पैंसठ वर्ष का जो रिटायरमेंट एज है वो पूरी हो जाएगी। एनवी रमना के पद छोड़ने के बाद 27 अगस्त को पदभार संभालेंगे। तो भाई ऐसा है कि ये अपॉइंट तो हो गए हैं, लेकिन पदभार जो ये संभालेंगे वो जो एनवी रमना का कार्यकाल 27 अगस्त को समाप्त होगा उसके बाद संभालेंगे। तो अब तक के ये कार्यकाल संभालना इन्होंने स्टार्ट नहीं किया है। संविधान के अनुच्छेद 124 के खंड दो द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति उन्हें नियुक्त करते हैं। तो इनके जो अपॉइंटमेंट से रिलेटेड आर्टिकल है वो है आर्टिकल 124 का खंड दो। ठीक है, इसके तहत प्रेसिडेंट जो है वो उनको अपॉइंट करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने इनको अपॉइंट किया। Fine. Justice U U Lalit इस पद पर नियुक्त होने वाले दूसरे व्यक्ति हैं जिनको बार से सीधा शीर्ष अदालत की बेंच में पदोन्नत किया गया है। इसका मतलब ये है कि सीधा सीधा बार से डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट तक जाने वाले is the second person. First person is justice S M Sikri, जो कि देश के तेरहवें मुख्य न्यायाधीश थे और he is the second person. Fine with that. ठीक, तो इंडिया में सुप्रीम कोर्ट के जज रहते हुए बहुत सारे महत्वपूर्ण फैसलों से जुड़े हुए हैं। आप इनकी एक बायोग्राफी ज़रूर देख लीजिएगा नेट पे कि किन किन इंपॉर्टेंट फैसलों में इन्होंने एक बेंच के सदस्य के रूप में अपना योगदान दिया है। फाइन, तो आपको नाम याद रखना है। दूसरा याद रखना है कि भाई आपको अपॉइंटमेंट का कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर याद नहीं रखना, क्योंकि जज तो पहले अपॉइंट हो चुके थे। सुप्रीम कोर्ट में जज अपॉइंट करने के लिए क्वालिफिकेशन और कॉलेजियम सिस्टम यूज़ होता है। ये जो आपका चीफ जस्टिस अपॉइंट होता है उसके लिए कोई कॉलेजियम सिस्टम की ज़रूरत नहीं होती है। जो भी मौजूदा लोग हैं उनमें जो सीनियर मोस्ट होते हैं उनको सिफारिश के तौर पर, सिफारिश के बाद राष्ट्रपति जो है वो नियुक्त कर देते हैं, और वैसे यहाँ पर हुआ। फाइन विद that. तो दैट इज़ इट. इतनी बातें हैं जो आपको इस न्यूज़ से याद रखनी है। उसके बाद हम मूव ऑन करते हैं। लास्ट में 14 अगस्त 2022 को मनाया गया पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे। प्रधानमंत्री मोदी ने पिछले साल 14 अगस्त 2021 को ही अनाउंस कर दिया था कि 14 अगस्त 1947 में भारत पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ है उससे जो भी हॉरर या विभीषिका भारत में जनरेट हुई, लोगों की जानें गई या लोगों को जो भी आ, दिक्कतों का सामना करना पड़ा, इतना हाहाकार देश में मचा हुआ था, उस चीज़ को आप कह सकते हैं कि एक तरह से बुरे दौर के रूप में याद करते हुए हम हर साल 14 अगस्त को पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे यानी कि विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाएंगे और उसी सिलसिले में इस साल 14 अगस्त को ये दिवस मनाया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने, जैसे कि मैंने कहा, 2021 को घोषणा की थी, उसके बाद इस साल भी ये मनाया गया। तो भाई थोड़ा बहुत विभाजन के बारे में आप याद कर लें, कोई नियरेस्ट अगर एग्ज़ाम होंगे तो उसमें विभाजन कब हुआ, क्यों हुआ, किन सर्कमस्टांसेस में हुआ, माउंटबेटन योजना में क्या था, रेडक्लिफ आयोग की सिफारिशें क्या थी, ठीक है। उसके अलावा माउंटबेटन योजना जब इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1947 बन करके आया तो उसकी मुख्य बातें क्या थी, partition was why the only way out, जैसे कि सी राजगोपालाचारी कहते हैं ना द वे आउट, अपनी किताब में उन्होंने कहा था कि विभाजन इकलौता रास्ता है जिसके ज़रिए भारत पाक का सत्ता हस्तांतरण किया जा सकता है, भारत पाक को सत्ता हस्तांतरण किया जा सकता है। और फिर जब लॉर्ड माउंटबेटन ने लास्ट में भारत के सभी लीडर से मीटिंग्स की तो जून उन्नीस सौ सैंतालीस में उन्होंने जो प्लान बनाया उसमें था कि भाई विभाजन के बिना ये संभव नहीं। लेकिन भारत में इस विभाजन का बहुत ज़्यादा विरोध हुआ और आप जानते हैं कि बहुत दंगे भड़के थे, अपना मूल निवास छोड़ करके लोगों को ज़बरदस्ती एक से दूसरे देश जाना पड़ा था, इसमें लाखों लोगों की मौतें हुई थी और कई लोग बेघर हुए थे। और इसी चीज़ को याद करते हुए पिछले साल ये अनाउंस किया गया था कि हम हर साल 14 अगस्त को ये दिन मनाएंगे, उस स्मृति में उन लोगों को एक तरह से श्रद्धांजलि देंगे और ये चीज़ें दिमाग इंडिया में कभी और रिपीट ना हो इस चीज़ का प्रण लेंगे। तो बस इसी चीज़ के लिए मनाया गया। इसमें कोई स्टैटिक डायनेमिक फैक्ट्स नहीं है, इसका सिर्फ एक ही पॉइंट है कि 14 तारीख को ये दिवस मनाया गया और इसका आप पार्टीशन से रिलेटेड जो हिस्ट्री के फैक्ट्स हैं उसको आप देख लेंगे, ठीक है। दैट इज़ इट. आज के इस वीडियो में इतनी ही बातें ही थी, क्योंकि दो तीन इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट थी तो कुछ Miscellaneous Current Affairs मैंने नहीं डील किए, वो उतने इंपॉर्टेंट है नहीं। छोटे-छोटे लेवल की अगर कोई गवर्नमेंटल मीटिंग होती है तो वो यूजुअली आता नहीं है, वो सब तब आता है जब उस हफ्ते या उस 8-10 दिनों के अंदर कोई बड़ी घटना नहीं हुई। लेकिन क्योंकि दो तीन इंपॉर्टेंट बड़ी घटनाएं हुई हैं इसलिए आप Miscellaneous Current Affairs को छोड़ सकते हैं जो कि पॉलिटी से रिलेटेड हैं, ठीक। तो इतने सेक्शन में इतने ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो मुझे आपके साथ डील करनी थी। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much.